आइए अब जानते हैं आचार्य आनंद देव से आज का आपका राशिफल।
आज 14 जुलाई 2023 विक्रमी संवत 2080 श्रावण मास की कृष्ण पक्ष की द्वादशी को आचार्य आनंद देव का प्रणाम। आज चंद्रमा अपनी उच्च राशि में है, रोहिणी नक्षत्र में है और आज का राहु काल दोपहर दस बजकर के छियालीस मिनट से बारह बजकर के छब्बीस मिनट तक रहेगा। इस समय आप कोई भी शुभ कार्य की शुरुआत ना करें। चलिए शुरू करते हैं आज का राशिफल। मेष राशि। मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन कुछ मिला जुला रहने वाला है। अगर वो अपनी कोई ज़मीन से जुड़े कागजात बनवाना चाहते हैं तो उन पर थोड़ा ध्यान दें, हो सकता है कहीं कोई त्रुटि हो जाए। परंतु अगर आप अपनी ज़मीन जायदाद बेचना चाहते हैं तो आज आपको फ़ायदा भी होगा। अपने माता के स्वास्थ्य का ख्याल रखें। वृषभ राशि। वृषभ राशि के जातकों के लिए आज बड़ा ही उत्तम दिन है। आज चंद्रमा उनकी खुद की राशि में उच्च का है। वो अपने पड़ोसियों के साथ, अपने छोटे बहन भाइयों के साथ मिलकर आज उल्लास का माहौल देखेंगे। वो किसी कंपटीशन में भी आज सक्सेसफुल हो सकते हैं। हो सकता है आज वो किसी पुलिस या आर्मी से रिलेटेड कोई नौकरी करना चाहते हैं तो आज वो सफल हो सकते हैं। मिथुन राशि। मिथुन राशि के जातकों के लिए आज थोड़ा सा मिला जुला ही असर रहेगा। अगर वह किसी एमएनसी में काम करते हैं या किसी विदेशी मुद्रा में काम करते हैं तो आज उनको लाभ होगा। और अगर आपके मित्र या आपके छोटे बहन भाई कहीं विदेश में रहते हैं तो आज आपसे उनका संपर्क हो सकता है किसी दूरसंचार माध्यम से। परंतु अगर आप किसी शेयर मार्केट में आज पैसा लगाएँगे तो थोड़ा सोच समझ कर लगाएँ। कर्क राशि। कर्क राशि के जातकों के लिए आज इनकम के नए सोर्स बनेंगे, ऊर्जा भी भरपूर रहेगी, आपके मित्र भी आपके साथ होंगे। परंतु आज आपको सिर्फ ये ध्यान रखना है कि अपने कार्य क्षेत्र में मशगूल इतने ना हो जाएँ कि आज आप अपने परिवार को भूल जाएँ। आप अपने परिवार को भी समय देना आज जरूरी है, अन्यथा हो सकता है परिवार में कोई कलह का माहौल पैदा हो जाए। सिंह राशि। सिंह राशि के जातकों के लिए आज अति उत्तम दिन है। आज उन्हें हर तरफ से अपने कार्य क्षेत्र में, अपने व्यापार में लाभ ही लाभ होगा। हो सकता है वो कोई नई संस्था शुरू करे या किसी सरकारी आदमी के साथ मिल करके उनको कोई नया कॉन्ट्रैक्ट आज मिल जाए। सरकारी माध्यम से मिलने वाले कॉन्ट्रैक्ट का फ़ायदा उन्हें आज होगा। साथ ही अगर वो किसी सरकारी नौकरी के लिए भी अप्लाई करना चाहते हैं तो आज का दिन उनके लिए शुभ है। कन्या राशि। कन्या राशि के जातकों के लिए थोड़ी सी परेशानी उनके पिता को लेकर हो सकती है या उनके गुरु को लेकर हो सकती है। हो सकती है पिता तुल्य कोई व्यक्ति आज आपसे रुष्ट हो जाए।
या कोई ऐसा व्यक्ति जिसको कि आप गुरु मानते हो, वो आज आपकी बात ना माने तो आपसे यही परामर्श है कि आप अपने पिता तुल्य या गुरु तुल्य व्यक्ति का कहना माने और उनके अनुसार ही कार्य करें। कोई धार्मिक यात्रा आज आप ज़रूर कर सकते हैं और हो सके तो आज कोई धार्मिक ग्रंथ भी पढ़ लें, आपके लिए शुभ रहेगा। तुला राशि। तुला राशि के जातकों के लिए आज काफ़ी हद तक एक ऐसा माहौल होने वाला है जहाँ पर अचानक उनके लिए कुछ चीज़ें होंगी। अचानक ही उन्हें कोई फ़ायदा देखने को मिल सकता है, हो सकता है कोई लॉटरी उनके हाथ लग जाए, या हो सकता है कोई चीज़ ऐसी जो वो काफ़ी दिनों से जिसके ऊपर शोध कर रहे थे, आज उनको वो चीज़ मिल जाए। परंतु अगर वो किसी और का पैसा लगा करके किसी तरह का मुनाफा उठाना चाहते हैं या किसी तरह की झूठ से, झूठ का सहारा लेकर वो अपने कार्य क्षेत्र में कोई प्रोग्रेस करना चाहते हैं तो आज ये पॉसिबल नहीं होगा, आपको मुँह की खानी पड़ेगी। इसलिए सोच समझ कर ही कार्य करें और झूठ का सहारा ना लें। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए आज उनका विवाह अगर किसी तरीके से टल गया है तो आज उनके विवाह की तारीख पक्की हो सकती है। आज अगर आप अपने प्रेमी या प्रेमिका को विवाह के लिए प्रस्ताव देना चाहते हैं तो आज का दिन शुभ है। आप कोई नया व्यापार भी आज शुरू करना चाहते हैं तो आप वो शुरू कर सकते हैं। खासकर अगर आप कोई खाद्य पदार्थ का, खाने पीने की चीज़ों का व्यापार आज शुरू करना चाहते हैं तो आपके लिए बड़ा ही उत्तम है। साथ ही कोई एजुकेशनल इंस्टीट्यूट आप खोलना चाहते हैं तो वो भी आज आप कर सकते हैं। धनु राशि। धनु राशि के जातकों के लिए आज थोड़ा सा मिला जुला असर रहने वाला है। अगर वह किसी ऐसे कार्य में है जहाँ पर उनका कोर्ट कचहरी से वास्ता पड़ता है, जैसे अगर आप लॉयर हैं तो आज आपको बड़ा ही, आपका दिन बड़ा ही अच्छा रहने वाला है। आपको कोई नया क्लाइंट मिल सकता है जो आपको काफ़ी पैसे दे सकता है। साथ ही हो सकता है आपकी पदोन्नति हो जाए और आप जज बन जाएं। और अगर आप किसी कंपटीशन स्पोर्ट्स में हैं तो आज आपको लाभ हो सकता है। परंतु अगर आप इन जैसी चीज़ों में नहीं हैं और आप बेवजह किसी से आज झगड़ा करेंगे तो आप आज हो सकता है आपको थाना कचहरी में जा कर के शर्मिंदगी महसूस हो। मकर राशि। मकर राशि के जातकों के लिए आज अपने प्रेमी या प्रेमिका के साथ काफ़ी समय मिलेगा। और अगर आप अपने प्रेमी या प्रेमिका को चाहते हैं कि उनके घर जा कर के शादी का प्रस्ताव दें तो आज उनसे परिवार से आपकी मुलाकात हो सकती है, शादी का प्रस्ताव भी आ सकता है। परंतु किसी कारणवश अगर आप अपने प्रेमी या प्रेमिका के साथ आज झगड़ा करते हैं तो हो सकता है आज आपका दिन उस झगड़े को निपटाने में ही पूरा हो जाए।
इसलिए उनसे आज झगड़ा ना करें। हाँ, अपने बच्चों के स्वास्थ्य को लेकर के थोड़े बहुत चिंतित आप हो सकते हैं, तो आप उनके लिए जो संभव हो उनके लिए कीजिएगा। कुंभ राशि। कुंभ राशि के जातकों के लिए आज थोड़ा सा कठिनाई भरा समय है। आज हो सकता है उनके परिवार में कलह हो, उनकी माता को कष्ट हो सकता है, माता तुल्य उनकी कोई और स्त्री जैसे उनकी मौसी हैं या मामा, जो मातृपक्ष से कोई भी उनके रिश्तेदार हैं, वहाँ से किसी की तबीयत खराब हो सकती है, इसलिए सतर्क रहें। आज आप अगर कोई नया व्हीकल खरीदना चाहते हैं तो सोच समझ कर लें और कहीं पर रैश ड्राइविंग ना करें। बाकी आज आपके करियर में आपको ज़रूर सफलता मिलेगी। उसके बाद हम बात करेंगे मीन राशि की। मीन राशि के जातकों के लिए आज अपने साथियों के साथ बहुत समय उनको मिलेगा। हो सकता है वो कोई छोटी यात्रा के लिए आज जा सकते हैं। हो सकता है वो कोई ऐसा नया कार्य आज कर सकते हैं जिसको वो काफ़ी दिनों से सोच रहे थे। अगर वो कोई घर में ऐसी चीज़ पड़ी है जो काफ़ी दिनों से वो उसको साफ़ करना चाहते थे, जैसे कोई डॉक्यूमेंट्स हैं जिनको वो रखना चाहते थे, वो सारे डॉक्यूमेंट्स की आज साफ़ सफाई करके एक जगह पे रखने वाला काम आप कर सकते हैं। आप घर में अगर कोई रेनोवेशन करवाना चाहते हैं तो वो भी आज आप कर सकते हैं। इसी के साथ आचार्य आनंद देव को राशिफल यही समाप्त करने की इजाज़त दीजिए। धन्यवाद।